अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel Mom's Dishes and Vlogs. आज की रेसिपी है हमारा breakfast recipe, instant dosa recipe. जी, आपको ना मैं बिना चावल का और बिना सोकिंग का और बिना उड़द दाल का, हमारे मतलब उड़द दाल का मतलब माश की दाल है जी, बिना माश की दाल का मैं आपको चीला बनाकर दिखाऊंगी और बिना फर्मेंटेशन का। और देखिए आप लोग ये चीला देखिए कितना नरम है ना जी, देखिए बैक साइड भी देखिए जी, आपको मैं तोड़कर भी दिखाऊंगी। देखिए चीला कितना नरम कितना अच्छा है जी। आज आपको ये dosa recipe मैं बनाकर दिखाऊंगी। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करिए। सो let's start. यहाँ मैं एक बाउल में एक कप सूजी ले रही हूँ मैं जी, हमें उपमा रवा बोलते हैं और बॉम्बे रवा भी बोलते हैं इसको जी। एक कप सूजी ऐड करी हूँ मैं और इसे हम पानी ऐड कर देना है जी, वाटर ऐड करना है इसमें। एक ग्लास भर पानी ऐड कर देती हूँ मैं। ऐड करके हम एक 10 से 15 मिनट के लिए हम सोक कर लेना है, इसे भीगने रख लेना है। इसे कवर करके एक साइड पे रख देंगे। और दूसरे बाउल में मैं यहाँ आधा कप जी पोहा ले रही हूँ। हमारे साइड इसे चुड़वे बोलते हैं। ये पोहा को अच्छा सा एक बार हम वॉश कर लेना है। अच्छा सा एक बार वॉश करने के बाद जी इसमें ना सेम कप से हम दही ऐड करना है इसमें जी, जो कप से हम पोहा लिए हैं वो कप से दही ऐड कर देना है। और दही ऐड करने के बाद अच्छा सा हम मिक्स कर देना है। ये पोहा को, ये दही को अच्छा सा हम मिक्स कर देना है। अच्छा सा मिक्स करने के बाद इसको भी अब हम 10 से 15 मिनट के लिए हम इसे भी हम सोक कर लेना है, भीगने रख लेना है। इसे भी एक साइड पे रख देंगे। और 15 मिनट के बाद देखिए जी हमारा ये पोहा और दही दो मिक्स करे थे ना जी, अच्छा सा ये पोहा मिक्स हो गया है। और इसे अब हम ग्राइंड कर लेना है। और सूजी भी देखेंगे जी, सूजी भी अच्छा सा जी सोख हो गई है, भीग गई है। अब इन सब चीज़ों को हम मिक्स करके एक मिक्सी के जार में हम ग्राइंड कर लेंगे। अच्छा सा नरम सा ग्राइंड कर लेना है जी। पहला आप सूजी भी ऐड कर सकते हैं या पोहा भी ऐड कर सकते हैं जी, जो भी चाहे ऐड करके अच्छा सा नरम सा हम ग्राइंड कर लेना है फ्रेंड्स, ये मत भूलिए। नरम सा ग्राइंड करें तो ना हमको चीला अच्छा सा नरम आता है। और यहाँ देखिए इसी कंसिस्टेंसी पे, ऐसा कंसिस्टेंसी पे ही हम ग्राइंड कर लेना है। बिल्कुल नहीं पतला है, बिल्कुल नहीं गाढ़ा होना चाहिए। अब इसमें मैं साल्ट ऐड करती हूँ, एक आधा टीस्पून साल्ट ऐड करती हूँ और 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा ऐड करती हूँ। आपके पास बेकिंग पाउडर है तो भी आप ऐड कर सकते हैं। बेकिंग पाउडर आके आधा टीस्पून ऐड करना है, लेकिन मैं यहाँ बेकिंग सोडा ऐड कर रही हूँ मैं 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा। इसमें ना मैं थोड़ा नींबू का रस ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स जी। नींबू का रस ऐड करने से ना जी जल्दी एक्टिव होता है बेकिंग सोडा, क्योंकि हम फर्मेंटेशन नहीं कर रहे हैं ना जी, रासारी हम नहीं भीगने रख रहे हैं ना आटा, इसलिए इसी तरीके से मैं कर रही हूँ मैं।
One fourth teaspoon baking soda में थोड़ा एक टीस्पून नींबू का रस ऐड करके मैं ऐसा मिक्स कर दी हूँ। और देखिए अच्छा सा मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप देखिए आटे पे जी बबल्स बबल्स दिख रहे हैं ना। जी अब ना अब हम इसे चीला डाल लेंगे। तवा अच्छा सा हीट होने के बाद ऐसा हम डाल के ये लिक्विड ना dosa बैटर छोड़ देना है। नहीं स्प्रेड करना चाहिए, अपने आप वही स्प्रेड हो जाएगा। और देखिए ऐसा थोड़ा बबल्स आने के बाद हम इसके ऊपर ना एक मुचन से हम कवर कर देना है। जी जो भी चाहे आपके पास है वो मुचन से आप ऐसा कवर कर दीजिए। कवर करके लो फ्लेम में रख दीजिए। और देखिए एक आधा मिनट के बाद ये चीला देखिए पक गया है, आपको दिखाऊँगी। जी नहीं टर्न करना चाहिए, ऐसा ही पक जाता है क्योंकि हम ऊपर से कवर कर दिए हैं ना, इसलिए नहीं टर्न करना चाहिए। देखिए माशाल्लाह हमारा ये चीला तैयार हो गया है instantdosa. जी देखिए कितना नरम है, आपको देखने में ही दिख रहा है ना फ्रेंड्स। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिए, कितना बहुत अच्छा है फ्रेंड्स ये। जी बहुत अच्छा रहता है। और ये इसमें इस ना ये चटनी के साथ भी आप खा सकते हैं या अदरक चटनी, टमाटर की चटनी के साथ भी खा सकते हैं। ऑलरेडी मेरे चैनल पे मैं शेयर कर चुकी हूँ मैं। जी टाइम सेविंग के लिए बहुत अच्छा रेसिपी है फ्रेंड। जी बहुत अच्छा टेस्ट भी रहता है, आप ज़रूर ट्राई करिए। अगर ये रेसिपी पसंद आई तो आपके फ्रेंड्स एंड रिलेटिव से रेसिपी शेयर करिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करिए। लाइक भी ज़रूर करिए फ्रेंड्स। इंशाअल्लाह दूसरे मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ या अच्छे व्लॉग के साथ जल्दी में ही मिलेंगे। जब तक दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।